हेलो दोस्तों, Quick IAS में आपका स्वागत है। 68 bpsc का पेपर 12 तारीख को है और आज हम लोग करंट अफेयर के और ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे और वो क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप लोग वीडियो को अंतिम तक देखिएगा और बहुत ही वैरायटी के क्वेश्चन हैं जो जहां से बीपीएससी में क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं हम लोग उनको देखेंगे। अगर किसी क्वेश्चन में आपको डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपको इस तरह के वीडियो लगातार मिलते रहें। बढ़ते हैं हम लोग आज प्रमुख ऑपरेशन की बात कर लेते हैं कि 2021 और 22 के विभिन्न ऑपरेशन भारत सरकार द्वारा या उनके विभागों द्वारा जो चालू किए गए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है। हम लोग एक एक करके देखेंगे। पहला क्वेश्चन है ऑपरेशन मेघ चक्र, सीबीआई जो है ये इसको सीबीआई ने शुरू किया था। बाल यौन शोषण से जुड़ी सामग्री को ऑनलाइन प्रसारित करने वाले लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए। याद रखिएगा, ऑपरेशन मेघ चक्र अगर पूछा जाए ये किसने शुरू किया है तो इसको सीबीआई ने शुरू किया है। और ये किसके लिए शुरू किया गया है तो बाल यौन शोषण को रोकने के लिए, जो ऑनलाइन बच्चों से जुड़े हुए यौन की चीजें दिखाई जाती हैं उनको रोकने के लिए ये किया गया है। सेक्सुअल जो है एब्यूज ना होने पाए उनके साथ। दूसरा क्वेश्चन है ऑपरेशन नार्कोस, यह रेलवे सुरक्षा बल द्वारा शुरू किया गया था और रेलवे के माध्यम से जो नशीले पदार्थों की तस्करी की जाती है उसको रोकने के लिए यह ऑपरेशन रेलवे सुरक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया, रेलवे सुरक्षा बल द्वारा शुरू किया गया था, रेलवे सुरक्षा मंत्रालय के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑपरेशन मिशन अमानत। मान लीजिए कोई रेलवे में अगर कोई यात्री अपना सामान खो देता है तो उसको ट्रैक करके उसके सामान को उसके घर तक पहुंचाने का काम ये किया गया है भारतीय रेलवे के द्वारा। बहुत से लोगों के सामान छूट जाते हैं रेलवे में, तो उनके सामान को देने के लिए ऑपरेशन मिशन अमानत शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑपरेशन सतर्क, रेलवे सुरक्षा बल द्वारा अप्रैल 2022 में रेलवे सुरक्षा बल द्वारा रेलवे से अवैध तंबाकू और अवैध शराब के परिवहन का पता लगाने के लिए ऑपरेशन सतर्क शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑपरेशन उपलब्ध, रेलवे सुरक्षा बल द्वारा यह भी शुरू किया गया था। रेलवे टिकट कालाबाजारी करने वालों की गतिविधियों पर अंकुश लगाने और लोगों को रेलवे टिकट उपलब्ध कराने के लिए किया गया। हमें आपको पता होगा, हमें भी पता है कि बहुत सारे जो लोग डीलर लोग होते हैं वो रेलवे का टिकट बनाते हैं और लोगों को जो है उपलब्ध टिकट नहीं हो पाता है और वो बहुत परेशान होते हैं, खासकर आम आदमी। तो इसीलिए ऑपरेशन उपलब्ध शुरू किया गया था। नेक्स्ट बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये हो सकता है कि बीपीएससी में ये क्वेश्चन ज्यादा संभावना है आने की। ऑपरेशन गंगा, केंद्र सरकार रूस यूक्रेन युद्ध के कारण भारत सरकार ने यूक्रेन से भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा की शुरुआत की थी। तो जो यूक्रेन में भारतीय फंसे थे, बहुत सारे स्टूडेंट मेडिकल की तैयारी कर रहे थे वहां और वो फंस गए थे, तो उनको निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन परिवर्तन आंध्र प्रदेश की पुलिस ने शुरू किया था। ये भांग की खेती और आपूर्ति को खत्म करने के लिए ये विशेष अभियान चलाया गया था, ऑपरेशन परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते रेलवे सुरक्षा बल द्वारा यह भी शुरू किया गया था। इसके तहत आरपीएफ ने देश भर के रेलवे स्टेशनों से एक हजार से अधिक बच्चों को तस्करी से बचाया है। ये बहुत बड़ा अभियान किया है। बहुत सारे बच्चों की तस्करी जो की जाती है, बाद में उनसे बहुत सारे गंदे काम कराए जाते हैं, तो उसको रोकने के लिए रेलवे सुरक्षा बल ने ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते शुरू किया था। नेक्स्ट है ऑपरेशन आहट। ऑपरेशन आहट क्या है? तो रेलवे सुरक्षा बल द्वारा भी शुरू किया गया था महिलाओं और तथा बच्चों को तस्करी से बचाने के लिए। तो इसमें महिलाएं भी शामिल हैं और बच्चे भी शामिल हैं। ये आहट ऑपरेशन चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑपरेशन देवी शक्ति, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, और ये विदेश मंत्रालय ने शुरू किया था और भारत के विदेश मंत्रालय ने अफगानिस्तान में फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए इस मिशन की शुरुआत की थी। तो फॉरेन मिनिस्ट्री ने इसको शुरू किया था और जो अफगानिस्तान में जब तालिबान ने कब्जा कर लिया तो बहुत सारे भारतीय वहां से अपने देश आना चाहते थे, तो उन भारतीय नागरिकों को बचाने के लिए विदेश मंत्रालय ने ऑपरेशन देवी शक्ति नामक अभियान शुरू किया था। तो ये दस प्रमुख अभियान हैं, इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। याद रखिएगा एक भी क्वेश्चन स्लिप नहीं होना चाहिए और पूरा पेपर इस बार बहुत अच्छे से करके आना है सब लोगों को। ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश बना और दुनिया का दूसरा है और पहला जर्मनी है। बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन विश्व में पहली बार कहाँ शुरू की गई है, तो जर्मनी में। फिर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि विश्व हाइड्रोजन से चलने वाली एशिया की पहले ट्रेन कहाँ शुरू की गई है, तो चीन में, और विश्व में दूसरी है जो चीन में हाइड्रोजन से ये ट्रेन चलाई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। भारतीय निर्वाचन आयोग ने मैथिली ठाकुर को अपना स्टेट आइकॉन बनाया है। एक बात ध्यान दीजिएगा, पूरे देश का आइकॉन अलग होता है लेकिन स्टेट का आइकॉन भी अलग होता है। तो हर स्टेट के अपने अपने आइकॉन बनाए गए हैं, तो उसमें मैथिली ठाकुर को जो है स्टेट आइकॉन बनाया गया है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमित शाह ने मणिपुर में 120 फीट ऊंची पोलो प्रतिमा का जो है उद्घाटन किया है। वो वहां पर मणिपुर में एक पोलो प्रतिमा का उद्घाटन अमित शाह द्वारा किया गया था और ये 120 फीट ऊंची प्रतिमा है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट से जुड़ा हुआ है तो वहां से क्वेश्चन बहुत ज्यादा पुटअप किए जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस 2023 सम्मेलन का उद्घाटन इंदौर मध्य प्रदेश में किया था। पहली बात याद रखिएगा कि इस बार हो सकता है आपसे ये पूछा जाए, क्योंकि बच्चे सब इसको रट लेंगे इंदौर को, लेकिन पूछा हो सकता है ये पूछ दिया जाए कि जो इंदौर में प्रवासी भारतीय सम्मेलन हुआ था 2023 में, वो कौन सा सम्मेलन था, सोलहवां, सत्रहवां, अठारहवां या उन्नीसवां? तो ये सत्रहवें नंबर का सम्मेलन था। ऐसे बारीक चीजों को आपको ध्यान देने की जरूरत है। अच्छा, इसमें मुख्य अतिथि कौन थे? तो मोहम्मद इरफान अली, ये गुयाना के राष्ट्रपति हैं। और गुयाना देश कहाँ है? तो दक्षिणी, ये जो है अफ्रीका में, दक्षिण अमेरिका में है। विशेष सम्मानित अतिथि कौन थे? चंद्रिका प्रसाद संतोष संतोखी, ये सूरीनाम के राष्ट्रपति हैं। सूरीनाम भी देश वहीं पर है और ये सूरीनाम के राष्ट्रपति है जो विशेष अतिथि थे। और मुख्य अतिथि कौन थे? तो गुयाना के राष्ट्रपति थे। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ सब भारतीय हमारे निवास करते हैं और ये उनके नाम भी आपको देख के लग रहा होगा, चंद्रिका प्रसाद संतोखी, ठीक है, तो आपको ऐसे लग रहा होगा। तो ये सब भारतीय वहां रहते हैं, प्रवास करते हैं और ये सब इन ये सब यही इन्हीं सबको भारत सरकार प्रवासी सम्मेलन के दौरान बुलाती है, क्योंकि ये लोग प्रवास किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, W E F W E F ने हैदराबाद को चौथे औद्योगिक क्रांति के केंद्र की स्थापना के लिए चुना है। याद रखिएगा, भारत के साथ साथ पूरी दुनिया में चौथी औद्योगिक क्रांति शुरू हो गई है जो डिजिटल क्रांति से जुड़ा हुआ है और वह हैदराबाद में आयोजित किया गया है। ये आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एससीओ 2023 के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कौन करेगा? तो भारत करेगा। याद रखिएगा, भारत जो है एससीओ 2023 के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा और एससीओ का फुल फॉर्म है शंघाई सहयोग संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोल्लम भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बना है। याद रखिएगा, कोल्लम ये केरल में है और ये यहाँ के हर नागरिक संविधान से के प्रति साक्षर है, तो उसे संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर पूरी तरह से ई गवर्नेंस मोड में शिफ्ट होने वाला पहला भारतीय केंद्र शासित प्रदेश है। पूरी तरह से ई गवर्नेंस मोड में काम कर रहा है, ऐसा करने वाला ये भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है। कौन? जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत पहली बार यूथ यूथ ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के अवसर पर कर रहा है और स्थल का नाम क्या है? गुवाहाटी। तो गुवाहाटी में यूथ जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का मेजबानी भारत सरकार कर रही, भारत द्वारा किया जा रहा है और कहाँ पे किया जा रहा है? गुवाहाटी में किया जा रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला डार्क नाइट सफाई स्काई रिजर्व लद्दाख में बनेगा। याद रखिएगा, ये भारत का पहला डार्क नाइट स्काई रिजर्व केंद्र बन रहा है पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, लद्दाख के विकास के लिए। तो याद रखिएगा कहाँ बन रहा है, लद्दाख में बन रहा है और ये भारत का पहला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका ने महिलाओं के हस्ताक्षर वाला पहला बैंक नोट छापा है। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि ऐसा कौन सा देश है जो महिलाओं के साक्षर वाला पहला बैंक नोट छापा है, जारी किया है, तो वह देश है अमेरिका, महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए। नेक्स्ट है, अगला पॉइंट है, जी वाराणसी जी ट्वेंटी विकास मंत्रियों की बैठक का मेजबानी ये करेगा। याद रखिएगा, विकास मंत्रियों की बैठक की जाएगी और उसमें जी ट्वेंटी के, और ये बैठक कहाँ होगी, वाराणसी में की जाएगी। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य है। याद रखिएगा, तमिलनाडु सरकार ने जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने के लिए भारत का यह पहला राष्ट्र है, पहला राज्य है जहां पर ऐसा काम किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता में पहली बैठक कहाँ शुरू हो रही है? बंगलुरु में। याद रखिएगा, जी ट्वेंटी शिखर की अंतिम जो बैठक होगी वो दिल्ली में होगी, लेकिन पहली बैठक कहाँ शुरू हो रही है? ये बंगलुरु में शुरू हो रही है। और 67 BPSC के पेपर में यही पूछा गया था जी ट्वेंटी बैठक कहाँ होगी, तो दिल्ली में होना था, उसको वहीं प्रस्तावित किया गया है। नेक्स्ट है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड क्या काम किया है? तो न्यूजीलैंड ने धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने के लिए दुनिया का पहला तंबाकू कानून पारित किया है। न्यूजीलैंड की सरकार ने क्या किया है कि धूम्रपान को रोकने के लिए तंबाकू कानून पारित कर दिया। ऐसा करने वाला ये विश्व का पहला देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईरान संयुक्त राष्ट्र महिला समर्थक आयोग से बाहर हुआ है। याद रखिएगा, संयुक्त पूछा जाएगा एग्जाम में आपसे कि संयुक्त राष्ट्र महिला समर्थक आयोग से किस देश को हाल में बाहर किया गया है, तो ईरान को बाहर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सैटेलाइट कम्युनिकेशन के लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी करने वाला पहला देश बन गया है। भारत पहला देश है जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन के लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी करने जा रहा है। ऐसा करने वाला यह दुनिया का पहला देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूस भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता बन गया है। याद रखिएगा, अभी तक ईरान सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता था, इराक, माफ करिएगा, इराक था। अब इराक को पीछे करके रूस जो है भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया है। यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और नेपाल के बीच संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास कौन सा हुआ है? सूर्य किरण। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि भारत सूर्य किरण नामक सैन्य अभ्यास किसके साथ करता है, तो नेपाल के साथ करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दलाई लामा को गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। अगर आपसे पूछा जाए कि गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है, तो दलाई लामा को सम्मानित किया गया है। ये तिब्बत के धर्मगुरु हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बाल विवाह के मामले में सबसे खराब स्थिति झारखंड की है, याद रखिएगा। भारत में सबसे खराब स्थिति झारखंड की है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैदराबाद को वर्ल्ड सिटी ग्रीन अवार्ड 2022 दिया गया है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और कई बार चर्चा में आ चुका है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी सभा नई दिल्ली में आयोजित की गई। आपसे पूछा जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी बैठक कहाँ आयोजित की गई है अभी हाल में, तो नई दिल्ली में आयोजित की गई है। और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहाँ है? गुरुग्राम हरियाणा में है। इसकी अध्यक्षता कौन किया था? तो आर के सिंह ने किया था। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूंघने वाला, सूंघने वाली कोरोना वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन है? तो चीन है। याद रखिएगा, सूंघने वाली वैक्सीन बना दी गई है और ऐसा करने वाला जो है कौन, विश्व का पहला देश कौन है? तो चीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर कोरिया ने खुद को परमाणु संपन्न देश घोषित कर दिया है। याद रखिएगा, ऐसा वहां के तानाशाह ने किया है कि उत्तर कोरिया के तानाशाह ने कहा है कि हम खुद परमाणु संपन्न देश हैं और ऐसा करने वाले ये विश्व के पहले देश है जो अपने आप को ही घोषित कर दिया है कि हम परमाणु संपन्न देश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीदरलैंड का जो हार्लेम शहर है वो मा, वो मांस विज्ञान विज्ञापनों पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला शहर है कि किसी तरह के मांस के पर, विज्ञापन पर वहां पर रोक लगाई गई है कि ऐसा कोई विज्ञापन जारी नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलायंस इंस्टीट्यूट 2025 तक गुजरात में दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट लगाएगी। तो गुजरात में जो है दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट लगाया जाएगा कि कौन लगाएगा? रिलायंस इंस्टीट्यूट। और कब तक लगाएगा? 2025 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय तेलंगाना में स्थापित किया गया है। याद रखिएगा, वानिकी विश्वविद्यालय अगर पूछा जाए भारत में पहला कहाँ स्थापित किया गया है, तो तेलंगाना में स्थापित किया गया है, याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, विश्व ओजोन दिवस मनाया गया था, तो ये 16 सितंबर को मनाया जाता है और इसका जो थीम है वो क्या है? Global cooperation protecting life on earth. ठीक है, तो global cooperation protective life on earth इसका जो है इस बार का थीम था, ये आपसे पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना सरकार ने अपने सचिवालय का नाम डॉक्टर बी आर अंबेडकर के नाम पर रखने की घोषणा की है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि कहाँ की सरकार है, ऐसी कौन सी राज्य की सरकार है जो अपने सचिवालय का नाम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम पर रखने का फैसला किया है, तो वो तेलंगाना की सरकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर सरकार ने महाराजा हरि सिंह की जयंती पर सार्वजनिक अवकाश घोषित करने की घोषणा की है। तो राजा जो हरि सिंह थे, ये जम्मू कश्मीर के राजा थे और इन्होंने विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके भारत में शामिल होने का निर्णय लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली लिथियम आयन सेल फैक्ट्री का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो आंध्र प्रदेश में किया गया है। याद रखिएगा, भारत की पहली लिथियम आयन सेल फैक्ट्री कहाँ बनाई गई है? तो आंध्र प्रदेश में स्थापित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति पंजीकरण को डिजिटलाइज करने वाला पहला राज्य कौन है? महाराष्ट्र है। बहुत ही महत्वपूर्ण है कि संपत्ति को डिजिटल कर दिया गया है कि जिससे लोगों को असुविधा का सामना न करना पड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप को घोषित किया गया है। याद रखिएगा, स्वच्छ सुजल प्रदेश किसे कहते हैं? जिस प्रदेश में शौचालय और जिस पर मतलब कि वॉशरूम और जिस प्रदेश में हर घर को पानी उपलब्ध हो जाता है, जब ये दो चीजें उपलब्ध हो जाती है तो उस प्रदेश को स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया जाता है। तो ऐसा करने वाला अंडमान निकोबार पहला केंद्र शासित प्रदेश बना है भारत का, और राज्यों में भी पहला यही है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर को पहले एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया है। याद रखिएगा, शंघाई सहयोग संगठन हर साल किसी न किसी अपने सदस्य देशों में जो है वो एक ऐसा घोषित करता है पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में। तो इस बार भारत का नंबर है और उत्तर प्रदेश के वाराणसी को चुना गया है इस बार पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, और उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल के लिए भारत ने संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार जीता है। याद रखिएगा, उच्च रक्त, रक्तचाप नियंत्रण को करने के लिए भारत ने पहल शुरू किया है और ऐसा करके भारत ने संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ सरकार ने हमर बेटी हमर गम्मान, हमर बेटी हमर मान अभियान की शुरुआत की है। अगर आपसे एग्जाम पूछा जाए कि हमर बेटी हमर मान अभियान महिलाओं के लिए किस राज्य ने शुरू किया है, तो छत्तीसगढ़ राज्य ने शुरू किया है, याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सोलर फार्म्स स्थापित करने वाली पहली ई कॉमर्स कंपनी कौन बनी है? अमेजन बनी है, जो भारत में सोलर फार्म स्थापित फार्म स्थापित करने के लिए काम कर रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम किसके नाम पर रखा गया? अगर आपसे पूछा जाए तो शहीद भगत सिंह के नाम पर रख दिया गया है चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरल की पुलम पारा पंचायत देश की पहली डिजिटल रूप से साक्षर पंचायत बन गई है। तो याद रखिएगा, केरल में पुल्लम, पुल्लम पारा गांव एक पंचायत है जो देश की पहली डिजिटल पंचायत रूप से साक्षर जो है पंचायत घोषित की गई है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीबीआई ने ड्रग नेटवर्क को खत्म करने के लिए ऑपरेशन गरुड़ शुरू किया है। सीबीआई ने एक ऑपरेशन शुरू किया है जिसके तहत जो है ड्रग्स के नेटवर्क को भारत में समाप्त करने के लिए ऑपरेशन गरुड़ के नाम से एक अभियान शुरू किया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आई टू you to. अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि आई टू you to क्या है या इसका फुल फॉर्म क्या है, तो आई टू का फुल फॉर्म हो जाएगा भारत इजराइल, क्योंकि दोनों के नाम के अक्षर में आई शुरू होता है, इसीलिए इसको आई टू कहते हैं। और you to कहते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात को। तो अगर पूछा जाए आई टू you to समूह में कौन कौन से देश हैं, तो हो सकता है आप लोगों से एक क्रम पूछा जाए, ये चारों देशों के नाम पूछा जाए, तो आप लोग इसको अच्छे से देख लेना कि गलती वहां ना होने पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किसान रेल की बात कर लेते हैं। भारत में किसान रेल शुरू की गई है और वो रेल बहुत इंपॉर्टेंट है, अलग-अलग शुरू की गई है। ध्यान देना कैसे शुरू की, उसको कैसे याद करना है। अगर आपसे पूछा जाए पहली किसान रेल कहाँ से कहाँ चली है, तो देवलाली नासिक महाराष्ट्र से दानापुर पटना बिहार तक, क्योंकि बिहार का पेपर है तो हो सकता है खुदा न खास्ता पीछे का भी करंट अफेयर पूछ सकता है, बिहार पूछता ही है, ये भी पहला अगर पूछते, ठीक है। अच्छा ठीक है, अगर मान लो पहला नहीं पूछता है, अगर दूसरी किसान रेल पूछते वो कहाँ चली है, तो दक्षिण भारत की पहली है और भारत की दूसरी है अनंतपुर आंध्र प्रदेश से आदर्श नगर दिल्ली तक, ये दूसरी किसान रेल चली है। चलो ठीक है, अगर मान लो ये ना पूछता है, आपसे अगर ये पूछ दे तीसरी किसान रेल कहाँ चली है तब, तो बंगलुरु कर्नाटक से हजरत निजामुद्दीन दिल्ली तक ये तीसरी किसान रेल है। हो सकता है तीसरी ना पूछ के चौथी पूछ दे, तो नागपुर बारूद ऑरेंज, ऑरेंज सिटी महाराष्ट्र से आदर्श नगर दिल्ली तक, ठीक है। हो सकता है चौथी ना पूछ के सवई पूछ दे अगर तब, तो सवई किसान रेल सगोला महाराष्ट्र से शालीमार पश्चिम बंगाल तक चली है सौ। और अगर हो सकता है आपसे यही पूछ दे एक हजारवीं किसान रेल कहाँ चली है, तब क्या बताओगे, तो सवादा महाराष्ट्र से आदर्श नगर दिल्ली तक। तो ये याद रखिएगा, ये कुछ अलग पॉइंट के मैंने निकाल के रखा है, जिससे अगर ये क्वेश्चन एक दो तीन चार पूछ दे, सवई पूछ दे, एक हजार ट्रेन पूछ दे, तब भी आपका क्वेश्चन गलत ना होने पाए।
नेक्स्ट है, आगे बढ़ते हैं हम लोग कुछ सम्मेलनों की बात करते हैं। वो सम्मेलन कहाँ होने वाले हैं और कहाँ हो चुके हैं। जैसे जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, तो सत्रहवां शिखर सम्मेलन जी ट्वेंटी ये अभी 2022 में इंडोनेशिया के बाली में हो चुका है। अच्छा, भारत में कौन सा होने वाला है? तो 2023 में 18वां नंबर का होगा, ये याद रखिएगा। हो सकता है आपसे यह ना पूछ के आपकी इस बार ये पूछ दे, तो 18 नंबर का होगा। 19वां कहाँ होगा? तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन उन्नीसवां ब्राजील में होगा 2024 में। और 16वां कहाँ हुआ था? इटली में हुआ था। तो 16, 17, 18, 19 सबको एक साथ दे दिया गया है। कुछ भी पूछ ले, हम सबके लिए तैयार हैं। जी ट्वेंटी जो सम्मेलन ये ये है आपका ग्रुप है, ये कब बनाया गया? तो 1999 में। और इसमें कुल देश कितने हैं? तो 19 देश हैं और एक समूह है ईयू, जो है यूनियन, जो संघ है, यूरोपीय संघ है, इसको शामिल किया गया है इसमें। तो 19 देश और एक संगठन इसमें शामिल है। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन, तो कॉप 27, कॉप का फुल फॉर्म होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, या संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2022 कहाँ हुआ है? शर्म उल अल शेख मिस्र में हुआ है। और उन अट्ठाईसवां कहाँ पर होगा? 2023 में संयुक्त अरब अमीरात में होगा। और 26वां कहाँ पर हुआ था? ग्लासगो यूके में। पहली बैठक कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में जर्मनी के बर्लिन में। तो पहली बैठक, 26वीं बैठक, 27वीं बैठक और 28वीं सबको एक साथ दे दिया गया है, जिससे अगर क्वेश्चन कहीं से भी आए तो आपका छूटने ना पाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्रीवां एस सी ओ सम्मेलन, शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2023 में कहाँ होगा? भारत में होगा। 22 में कहाँ हुआ है? समरकंद उज्बेकिस्तान 2022 में हुआ है। 2001 में इसकी स्थापना हुई है और इसमें कुल 9 देश हैं और इसका मुख्यालय बीजिंग में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी सेवन शिखर सम्मेलन, तो उनचासवां जी शिखर सम्मेलन 2023 में कहाँ होगा? जापान में। पचासवां कहाँ पर होगा? 2024 में इटली में। और अड़तालीसवां कहाँ पर हुआ था? जर्मनी 2022 में। इसकी स्थापना 1975 में की गई थी और इसमें कुल 7 देश शामिल हैं। नेक्स्ट है आसियान शिखर सम्मेलन। आसियान शिखर सम्मेलन चालीसवां और इकतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन 2022 में इंडोनेशिया में आयोजित किया गया। 42 और 43 शिखर सम्मेलन 2023 में इंडोनेशिया में आयोजित होगा या कंबोडिया में आयोजित किया गया। इकतालीस बयालीस और बयालीस तिरालीस कहाँ होगा? इंडोनेशिया में होगा। इसके बाद 38 और 39 कहाँ हुआ था? ये ब्रुनेई में हुआ था और इसकी स्थापना 1967 में की गई थी और इसका मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में स्थित है। ठीक है, इसके अलावा अगर आपसे ये पूछा जाए कि इसमें कितने देश हैं, तो इसमें कुल 10 देश हैं आसियान में। Myanmar, Thailand, Cambodia, Singapore, Brunei, Indonesia, Malaysia, Vietnam, Laos, Philippines और इन देशों को दक्षिण पूर्व एशिया के देश भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा आप लोग। तो 10 देश टोटल हैं और ये देशों के समूह को आसियान के देश कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैंतीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2023 में कहां पर होगा? लिथुआनिया में होगा। बत्तीसवां कहाँ हुआ है? मैड्रिड स्पेन में हो चुका है 2022 में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ उनचास में की गई थी। इसमें कुल जो देशों की संख्या है वो 30 है, या माफ करिएगा ये गलत हो गया है पेंटिंग पेंटिंग में। इसमें नाटो में टोटल 30 देश हैं। यह एक सैन्य संगठन है और इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 में कहां पर होगा? दक्षिण अफ्रीका में होगा। चौदहवां कहां पर हुआ था? चीन में। इसकी स्थापना 2019 में की गई थी और इसका मुख्यालय शंघाई सहयोग संगठन में है। याद रखिएगा इसका, इसके जो स्थापना उन्नीस सौ, उन्नीस सौ नौ में की गई थी, माफ करिएगा इसको नोट कर लीजिएगा अलग से, 1909 में की गई थी। इसमें कुल 5 देश हैं, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका, रूस और ब्राजील हैं। नेक्स्ट है, आगे बढ़ते हैं हम लोग, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा कौन कौन सी घोषणा की गई है ये भी देख लेते हैं। तो 2021 को शांति और विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया था। 2022 को कुटीर, कुटीर मत्स्यकी और मत्स्य पालन हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया था। 2023 को भारत के कहने पर मोटे अनाजों और बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है और 2024 को उड़गड़ों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है। उड़गड़ मतलब होता है ऊंट, ऊंटों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय दशक कौन कौन से घोषित किए गए हैं संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा? तो 2022 से 32, 10 साल के लिए स्वदेशी भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय दशक चल रहा है, यह आपसे पूछा जा सकता है। और दूसरा 2021 से 2030 तक संयुक्त राष्ट्र पारिस्थितिकी बहाली दिवस घोषित किया गया है, ये भी पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में। नेक्स्ट है, 2019 से 28 तक शांति का दशक नेल्सन मंडेला दशक घोषित किया गया है। दो दशक है, एक शांति का दशक और उसका नाम है नेल्सन मंडेला दशक घोषित किया गया है 2019 से 2028 तक, और 2018 से 27 तक गरीबी उन्मूलन का अंतर्राष्ट्रीय दशक घोषित किया गया है। यह भी याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण दशक है, ये आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हम लोग कुछ सैन्य अभ्यास कर लेते हैं और अलग-अलग देशों के साथ भारत सैन्य अभ्यास करता है उसकी हम बात कर लेते हैं। भारत और अमेरिका के बीच कौन-कौन से सैन्य अभ्यास हैं हम इसकी बात करेंगे। तो पहला है टाइगर ट्रम्फ अभ्यास 2022 में हुआ है, तेरहवां ब्रज प्रहार और अठारहवां युद्धाभ्यास, ये तीन जो है महत्वपूर्ण है सैन्य अभ्यास जो भारत और अमेरिका करते हैं। नेक्स्ट है, भारत और जापान के बीच होने वाला सैन्य अभ्यास कौन है? तो जिम मैक्स 5 है।
फाइव माफ करिएगा सिक्स है, और समुद्री साझेदारी अभ्यास और धर्म गार्जियन सैन्य अभ्यास, ये तीन सैन्य अभ्यास भारत और जापान करते हैं। नेक्स्ट है, भारत बांग्लादेश के बीच कौन कौन से सैन्य अभ्यास हैं? तो उसमें है एक संप्रीति, दूसरा है बोगो सागर और तीसरा है कॉर्पेट, याद रखिएगा। तो ये तीनों किसके साथ होता है? भारत और बांग्लादेश के साथ में। नेक्स्ट है, भारत श्रीलंका के बीच कौन कौन से सैन्य अभ्यास होते हैं? तो इसमें है एक सैन्य, एक श्री नेक्स्ट करके है और एक है मित्र शक्ति, ये दोनों सैन्य अभ्यास भारत और श्रीलंका करते हैं। नेक्स्ट है, भारत फ्रांस के बीच में कौन सा सैन्य अभ्यास महत्वपूर्ण है? तो शक्ति और दूसरा है वरुण। शक्ति और वरुण सैन्य अभ्यास दोनों भारत और फ्रांस करते हैं। नेक्स्ट है, भारत और रूस के साथ होने वाले सैन्य अभ्यास कौन है? तो आ, पास नेक्स्ट सैन्य अभ्यास है, ये भारत और रूस करते हैं। तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे करंट अफेयर के। आपको वीडियो कैसा लगा आप जरूर जो है कमेंट करके बताइएगा। चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको इस तरह के वीडियो लगातार मिलते रहें। और हम लोग इसके अलावा मेंस की तैयारी भी शुरू करेंगे, तो उसमें भी लगातार हम आप लोगों से बने रहेंगे। और इसके अलावा 69 BPSC की भी तैयारी हम लोग आगे बढ़ाएंगे, यूपीपीसीएस की भी तैयारी आगे बढ़ाएंगे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। Okay, thank you.